नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसे कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं, अभी की ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है। सुक्खू सरकार में जश्न का माहौल, तीन उपचुनाव में से दो सीटें जो है कांग्रेस ने अपने नाम कर ली हैं। कौन कौन सी सीटें अपने नाम की है? अब फिर से कांग्रेस विधायकों की संख्या वहीं चालीस जो है पहुंच गई है। चलिए जानकारी आपको इस वीडियो में देते हैं। तो देख सकते हैं ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है। देहरा वासियों ने ध्यान को दिया शगुन, धरती पुत्र को दी जोरदार पटकनी। तस्वीर देख सकते हैं, हिमाचल की तीन सीटों पर हुए उपचुनाव में सबसे हॉट सीट देहरा से सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू की पत्नी व कांग्रेस प्रत्याशी कमलेश ठाकुर ने जीत हासिल की है। कमलेश ठाकुर को बत्तीस हज़ार सात सौ सैंतीस मत मिले, जबकि उनके प्रतिद्वंदी बीजेपी के होशियार सिंह को तेईस हज़ार तीन सौ अठतीस मत मिले। इस प्रकार कमलेश ठाकुर मतों से नौ हज़ार तीन सौ निन्यानवे जीत गई। देहरा में इस बार धरतीपुत्र बनाम ध्यान के बीच अहम मुकाबला था और देहरा की जनता ने ध्यान पर अपना विश्वास जताया और धरतीपुत्र का नारा दे रहे होशियार सिंह को पटकनी दे दी। यह सीट बीजेपी व कांग्रेस खास तौर पर सीएम सुक्खू की प्रतिष्ठा का प्रश्न बनी हुई थी। आखिरकार सीएम सुक्खू इस सीट से बीजेपी को मात देने में सफल हुए। वहीं नालागढ़ से जो है कांग्रेस प्रत्याशी हरदीप सिंह बाबा को भी जो है वो जीत मिल चुकी है और हमीरपुर से जो है वो बीजेपी पार्टी को जो जीत मिली है, आशीष शर्मा जो है बी हमीरपुर से बीजेपी के जीते हैं। तो दोस्तों ये ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।